यूपियर उत्राखंड की खबरों के लिए एबीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दपाई 1989 बैच के आईपियस अधिकारी अशोक कुमार को उत्राखंड डीजीपी बनाया गया है मौझूदा डीजीपी अनिल रतूडी 30 नवंबर को रिटार होने जा रहे हैं उनके स्थान को अशोक कुमार पद ग्रहन करेंगे अशोक कुमार ने अभी तक उत्राखंड के डीजीपी का कारेभार समाला भी नहीं मगर उन्होंने अभी से ही अपने तेवर साफ कर दिये सबसे पहले डीजीपी की बदमाशों को दी गई ये चेतावनी सुने मैं अपना परियास करूँगा कि जो पुलिस है वो पीपल फ्रेंडली पुलिस हूँ पीपल ओरंटिड पुलिसिंग करें ऐसी पुलिस विवस्ता हम करें जिसमें कि आम आदमी जिसको देख करके पुलिस को देख के खुस हो और जिस पुलिस का बदमाशों में खोफ हो बदमाशों में भै हो और बदमाश उत्राखन की तरफ रुख करने से पहले दस बार सोचें बदमाशों को नवनियोक्त टीजेपी की साफ चेतावनी है सुधर जाओ नहीं तो जेल जाओ प्रदेश में पढ़ते अपराद को लेकर भी एबीपी कंगा ने अशुक कमार से सवाल किया उन्होंने साफ कर दिया कि देव भूमी में अपराद बरदाश्त नहीं किया जाएगा जो क्राइम उत्राखन बनने से पहले था इन चार बोडर के जनपतों में आज की तारिक में उससे कहीं जादा कम है और हम लोगों की पुलिस यह हैं इतनी जादा एफिशेंट है कि जो हमारा वर्काउट रेस हो आज 80% से जादा है तो कभी 30% होता था पूरे देश के टोप मोस्ट वर्काउट में से एक हैं अब मास को आज पता है अगर उसने उत्राखन में कोई घटना करी तो बचेगा नहीं अक्सर सवाल उखते रहे हैं कि पुलिस अनुशासन में नहीं रहे हैं मगर नवनियोक तो टीजीपी ने साफ कर दिया कि अगर अब ऐसा हुआ तो फेर खैर नहीं कि वेलफेर का सवाल है हम उसको भी 100% करेंगे उनकी प्रमोंशन को टाइम ले देंगे जो बेस्ट पॉसिबल उनकी वेलफेर हो सकती हो करेंगे किन्तु जो उनसे मेरे अप्रेक्षा है वो वही है कि ऐसी पुलिस ववस्था दें जिससे आम आदमी खुस हो और जिससे बद अनिल रतूडी 30 नवेंबर को रेटायर हो रहे हैं उनकी जगा अशो कुमार पत ग्रहन करेंगी अशो कुमार अपनी कुशल नीति और विवारिक्ता के लिए जाने जाते हैं ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि पुलिस का मुखिया बनने पर मित्र पुलिस की कारिश्यरी मे काफी सुधार होका